स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Sameer Singh Garden में। और आज हम लेकर के आए हैं एक पौधा आपके सामने। ये देखिए पौधा, आप देखते कहेंगे क्या ये जंगली पौधा ले लिया, लेकिन यकीन मानिए ये जंगली पौधा ज़रूर है, लेकिन इसके जो गुण हैं वो जानकर हैरान रह जाएंगे आप। गुण क्या है? ये हमें ऑक्सीजन देता है, ऑक्सीजन देता है, फ्री में ऑक्सीजन देता है। बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं आप, फ्री में ऑक्सीजन देता है और 24 घंटे देता है। साथ ही साथ हम इसको बताएंगे मल्टीप्लाई करने के दो तरीके, क्योंकि ये आजकल प्लांट बड़ा महंगा हो गया है, जल्दी मिलता नहीं है। तो मैं दो तरीके बताऊंगा जिससे आप अपने घर में अगर एक प्लांट भी लगा है तो उस तरीके से मल्टीप्लाई करके, और एटलीस्ट एक पर्सन के नाम का एक गमला आपके घर में होना चाहिए। हम क्या करते हैं, एसी चलाते हैं, रूम बिल्कुल लॉक करके बिल्कुल पैक करके सो जाते हैं कि एसी की ठंडी हवा बाहर ना निकल जाए। बट ये भूल जाते हैं कि हमारा जो प्राणवायु जीवनदायक ऑक्सीजन जो है वो कहाँ से आएगा। ऐसे में हम एसी में सो करके भी जब सुबह उठते हैं तो थके टूटे से उठते हैं, वासियाँ लेते रहते हैं, सारा दिन फ्रेश नहीं महसूस करते। लेकिन ये पौधा इन सब चीज़ों को दूर करेगा। तो ये बेनिफिट है इसके। साथ ही साथ आपके घर में प्लास्टिक की आइटम है, उसमें से बेंजीन गैस निकलता है, किचन में फॉर्मेल्डिहाइड निकलता है, ये सारी गैसेस को कंज्यूम करता है, मतलब उसको अपने भोजन के रूप में ले लेता है और बदले में हमें क्या देता है, फ्रेश शुद्ध ऑक्सीजन, जो हमारे जीवन के लिए ज़रूरी है। तो आइए दोस्तों हम इसको देखते हैं कि कैसे हम दो तरीक़ों से इसको मल्टीप्लाई करके अपने घर में लगा सकते हैं। और कोई ज़्यादा केयर नहीं है, अगर 10 दिन भी 15 दिन भी घर से बाहर हैं तो भी ये पौधा आपका मरेगा नहीं। सबसे बड़ी बात यह है, maintenance free oxygen giving plant, maintenance free oxygen giving plant जो फ्री में ऑक्सीजन देता है। चाहे महीना भी बाहर है तब भी ये पौधा आपका मरेगा नहीं, लेकिन एक्सेस वाटरिंग नहीं करनी है। तो आइए जानते हैं इसके तरीके को, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए। तो दोस्तों ये देखिए पौधा 2 साल का था, हमारे एक गमले में लगा हुआ था, छोटा सा चौरस गमला जैसा कि आप देख रहे हैं। और ये जो है गमले को बिल्कुल तोड़ चुका है, गमले हमने निकाल दिए हैं। आप अब ये देखिए कि इतना फैल गया। ये हमने जैसे एक पौधा लगाया था, एक पौधे में से कितने पौधे आप देख रहे हैं कि पूरा का पूरा ये गुच्छा बना हुआ है। और आप ये देख रहे हैं ये छः इंची बाई छः इंची के, आठ इंची बाई आठ इंची के गमले में लगा हुआ था। तो हम इसको पहला तरीका देखते हैं मल्टीप्लाई करने का कैसे करना है। अब ये देखिए ये जो समय है इसका, बरसातों से ठीक पहले इस टाइम में, यानी कि मार्च अप्रैल मई जून के अंदर इसमें से पप्स निकलते हैं नए। अब इसको हम मल्टीप्लाई करने का बिल्कुल सही तरीका बताएंगे और सही समय है ये। ये पप्स निकलते हैं, अब इनको कैसे मल्टीप्लाई करना है देखिए, इसको पप्स को बचाते हुए हमें इसको अलग कर लेना है। अब हमारा ये एक पौधा हो गया, हम एक लगाएंगे तो ये तुरंत ही 3 पौधे हो जाएंगे। अक्टूबर आते आते हो सकता है ये 6-7 पौधों में कन्वर्ट हो जाए और पप्स निकलेंगे। इसी तरह से देखिए ये सिंपली ये देखिए इसका जो जड़ है इस हिसाब से इसको तोड़ लेना है कि थोड़ा सा लगा रहे। देखिए हर एक के साथ आपको ये पप्स मिल रहे हैं ताकि ये हमारा मल्टीप्लाई हो जाए। ये देखिए इसको इतने हमने रूप में तोड़ लेना है ताकि मल्टीप्लाई ईजिली कर सकें। और कैसे करना है, क्या सॉइल मिक्सचर रखना है, सभी मैं डिटेल से बताऊंगा आप लोगों को। फिर दूसरे तरीके पे हम आएंगे। पहला तरीका देखिए, इस तरीके से तोड़ लेना है, बेफिक्र होकर तोड़िए कि भाई ये जड़ थोड़ी सी भी लगी है तो ये जो है बिल्कुल सर्वाइव करेगा। तो दोस्तों देखिए, एक पौधे से हमने कितने पौधों में कन्वर्ट कर दिया है दो साल में। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और ये बीस, यानी कि पूरे एक पौधे से, एक गमले से हमने बीस पौधे तैयार कर लिए हैं। बीस पौधे तैयार हो गए। तो ये मल्टीप्लाई करने का नंबर वन तरीका। अब हम इसको लगाएं कैसे? जैसे मैंने बताया जंगली पौधा है, मेंटेनेंस फ्री है, एक महीने तक पानी ना दे, पंद्रह दिन तक पानी ना दें, आपका पौधा मरेगा नहीं, ये मेरी गारंटी है। और ऑक्सीजन चौबीस घंटे देगा, घर के जितनी वोलेटाइल गैसेज हैं उसको खाएगा, लेकिन उसको बदले में हमसे कुछ नहीं चाहिए खास। ये देखिए, सिंपल करना आपने, मिट्टी लेनी है, मिट्टी कैसी भी हो सकती है, ज़्यादा हार्ड है तो थोड़ा उसको लाइट कर सकते हैं, कोकोपीट मिला लें या राइस हस्क मिला लें, मूंगफली का छिलका मिला लें। तो हमारी मिट्टी रेतीली है, हमें इसको जो देना है मेनली क्या है, इसको कैल्शियम की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि ये डेजर्ट प्लांट होता है। जैसे मैंने बताया, महीना पानी नहीं डालेंगे, पंद्रह दिन पानी नहीं डालेंगे, बिल्कुल ठीक चलेगा। ये मिट्टी लिया हमने और हम क्या करेंगे, छोटे गमलों में हमने इसको डिवाइड करना है। तो ये गमले ले लिए हैं, ये ले सकते हैं। इसको प्लास्टिक के गमले से भी कोई एलर्जी नहीं है, उसमें भी चल जाएगा। एक शर्त याद रखनी है, पानी आपने ज़्यादा नहीं देना है। सात दिन, आठ दिन, दस दिन ना पड़े, नो इशू, लेकिन अगर रोज़ पानी डाल दिया तो ये लटक जाएगा, मर जाएगा। तो सबसे पहले इसकी जो रिक्वायरमेंट है ये है हमारी कैल्शियम पाउडर। देखिए दो गमलों, तीन गमलों की मिट्टी हमने बनाई है, तो ये समझिए कि आठ से दस मुट्ठी इसको कैल्शियम पाउडर की आवश्यकता है, जो हमने इसमें डाल दी है। अब दूसरा चाहिए इसको न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में आप गोबर खाद, बर्मी कंपोस्ट या लीफ कंपोस्ट कोई भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन याद रहे कच्चा खाद नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ब्लैक कलर में होना चाहिए। कितना डालना है इसके देखिए, इस मिट्टी के अकॉर्डिंग हम इसको चार कूप डालेंगे, एक, दो, तीन, ये हम डाल रहे हैं लीफ कंपोस्ट, ये देखिए, और ये चार, ये हम लीफ कंपोस्ट डाल रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया आपको कि बर्मी कंपोस्ट, गोबर खाद कोई भी यूज़ कर सकते हैं आप, लेकिन पूरी तरह से पका होना चाहिए। लेकिन न्यूट्रिशन की बात करें तो इसको जो हंड्रेड परसेंट न्यूट्रिशन है वो आपको लीफ कंपोस्ट से मिलता है। अब इनको हम चीज़ों को मिला लेंगे, इसमें कोई नीम खली, कोई ये कोई वो डालने की ज़रूरत नहीं। जैसा मैंने बताया कि ये एक हार्डी प्लांट है और अपने इजी वे में चल जाता है। तो इसको बस इसको खाने को थोड़ा चाहिए, जो इसका टेक्सचर है वो चाहिए। इसके बाद आपको ये 24 घंटे ऑक्सीजन देता रहेगा, सालों साल चलता रहेगा। धूप की ज़रूरत की बात करें तो धूप हफ्ते में एक बार ज़रूर लगा दें, दो दिन तीन दिन के लिए, क्योंकि धूप अगर नहीं लगाएंगे तो ये प्रॉपर चल नहीं पाता है। तो ये देखिए मिट्टी हमारी बनके एकदम तैयार है। अब हमने करना क्या है, इसको उठाना है और इसमें भर दिया, जैसे प्लास्टिक का गमला है। और ये चीज़ उठाई हमने ये देखिए, इसको इतना लगाना है। ये देखिए, ये जो पप्स दिखाई दे रहे हैं वो अंदर चले गए, कोई बात नहीं है, ये अपने आप ही बाहर आ जाएंगे क्योंकि मिट्टी हमारी ऐसी है और पानी आपको जैसे बताया है उसी हिसाब से करना है। देखिए इस तरह से तैयार करेंगे और इन बरसातों में बहुत बढ़िया हो जाएगा। चाहें तो आप इसको महीने बाद, डेढ़ महीने बाद दूसरे गमले में, बड़े गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। अंदर रखना है, सुंदर रखना है तो सेरामिक पॉट में कर लें, नहीं तो प्लास्टिक पॉट में कर लें, किसी में भी चल जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद डालना है हमें इसमें पानी। पानी कितना डालना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, पानी सिर्फ इतना डालना है कि ये इसकी जड़ गीली हो जाए। ये देखिए, और वेल ड्रेन सॉइल का मतलब आप देख लेंगे कि इसके डालते ही, पानी डालते ही विद इन अ मिनट ये पानी इसके अंदर मर्ज हो जाता है। ये देखिए, ये आपके आंखों के सामने देखते ही देखते पानी गायब, जैसे कोई जादू। तो ऐसी मिट्टी इसको दोस्तों चाहिए होती है। तो ये हमारा पौधा शिफ्ट करने का मतलब मल्टीप्लाई करने का एक तरीका, एक से बीस पौधे बना लिए। अब आते हैं हम दूसरे तरीके के ऊपर। दूसरा तरीके के लिए क्या करना है हमें, एक कोई ऐसा लेना है, मिट्टी का बर्तन लेना है या प्लास्टिक का ले सकते हैं आप। उसमें क्या करना है आपको, प्योर सैंड यानी कि रेत, नदी की रेत जो होती है वो भर लेना है और इसमें हम दूसरे तरीके से लगाएंगे। दूसरा तरीका क्या है, अब जैसे ये पौधा हमने काटा, अब आप देख रहे हैं इसके तो पत्ते डैमेज है, ये अच्छा नहीं लग रहा है। हम क्या करेंगे, इसकी सफाई कर देंगे। यहाँ से इस पत्ते को ये देखिए ऐसे कट कर लेंगे, क्योंकि ये पत्ता ठीक नहीं लग रहा था, ये ठीक है, हम ऐसे कर लेंगे। तो इसकी हम सफाई करेंगे। ये देखिए ये ठीक है, और ये वाला हम और ले लेते हैं जिसमें पत्ते जले से नज़र आ रहे हैं। तो हम इस पत्ते की सफाई करेंगे, ऐसे ऐसे कट कर देंगे। ये ऐसे कट कर दिया हमने और इस पत्ते को ऐसे कट कर दिया। तो अब क्या हो गया, ये साफ़ सुथरा दिखाई दिया। लेकिन क्या ये पत्ते जो हमने कट किए हैं वेस्ट हैं? क्या ये वेस्ट हैं? ये है क्वेश्चन मार्क। क्या ये वेस्ट हैं? क्या हम इसको फेंके? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये हमारे सारे पौधे में कन्वर्ट हो जाएगा। आपको हैरानी हो रही होगी, अरे वेस्ट पत्ता, इससे पौधे तैयार हो जाएंगे। बिल्कुल दोस्तों, मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हुई हैं और अब भी बना रहा हूं आपके जानकारी के लिए, ताकि पौधा लगाएं और स्वस्थ रहें। तो देखिए जो टूटे फूटे हमारे हैं, इसको क्या करेंगे हम, तीन इंची चार इंची के पीसों में कट कर देंगे। देखिए एंगल में कट करना है आपको। ये देखिए 45 डिग्री के एंगल में ऐसे कट किया हमने। इसके हमने तीन पीस बना दिए, ऊपर वाला सूखा निकाल देते हैं। इसको ऐसे ही रखना है, डाउन पोर्शन डाउन और अप पोर्शन अप, और इसको हमने एंगल में कट कर लेना है। ये एंगल में कट किया है। अब इसके बाद क्या करने वाले हैं, ये देखिए ये एंगल में कट कर लिया आपने, डाउन पोर्शन डाउन और अप पोर्शन अप रखा। अब हमें एक रूट हार्मोन लगाएंगे तो भी अच्छा, नहीं लगाएंगे तो भी अच्छा। रूट हार्मोन के लिए हमने कोई केमिकल नहीं इस्तेमाल किया है। यहाँ देखिए ये एलोवेरा का पत्ता है, एलोवेरा के पत्ते में एक चीरा हम ऐसे लगा देते हैं। देखिए ये हमने चीरा लगा दिया। अब आपको क्या करना है, इसमें ये इस तरह से लगा देना है एलोवेरा। एलोवेरा जेल लगा के इसको ऐसे लगाना है। अब ये एलोवेरा की बात करें तो अभी हमारी रिसेंटली वीडियो इसके ऊपर मैंने डाली है तीन चार दिन पहले, इसके सारे बेनिफिट बताए हैं। इंसान से लेकर पौधों तक सभी के लिए अमृत समान है ये। तो ये वीडियो ज़रूर देख लें, आपको बहुत हेल्प मिलेगी इस तरह की कोई भी कटिंग लगानी हो उसमें। तो ये हमने लगाना है इस तरह से, ये एलोवेरा जेल इसको अच्छे से लगा देना है। अब ये क्या करेगा, ये क्या है कि फंगस, एंटी फंगस भी है, रूट हार्मोन का काम भी करेगा आपका, और साथ ही साथ इसको न्यूट्रिशन का भी देगा। तो क्या होगा, ये प्लांट रूटिंग जो है हमारी जल्दी करेगा। और इस तरह से हमारा जो प्लांट है ये ऑक्सीजन गिविंग प्लांट, फ्री में हम प्लांट तैयार कर लेंगे। ये ऐसे केस के लिए है जैसे सपोज करिए गमले में इतना लगा हुआ था, आपके पास नहीं है, तो किसी से एक पत्ता भी लेकर के आएंगे तो इससे अपने घर में आप तैयार कर लेंगे। और नर्सरी से जो 300, 400 में या 500 में प्लांट मिलता है वो आपको खर्चना नहीं पड़ेगा, आपके अपने घर में अपने हाथों से पौधा तैयार होगा। तो उसकी खुशी कुछ दोस्तों और ही होती है। ये देखिए इस तरह से आपने एलोवेरा जेल लगाना है और खुला खुला ऐसे गाड़ देना है। अब गाड़ने के बाद क्या करना है, आपने इसमें पानी डालना है दोस्तों। ये देखिए पानी ऐसे देना है कि ये उखड़े नहीं, और पानी ऑलमोस्ट डेली आपको डालना पड़ेगा। मॉइस्चर कंटेंट रहेंगे तभी ये पौधा जो है रूट निकालेगा। डेढ़ से दो महीने का समय लेगा। ये देखिए मैंने जो है ये पहले लगाया हुआ है और इसमें प्लास्टिक के इसमें लगा दिया था कटिंग से। देखिए ये पत्तों से ही तैयार हुआ पौधा है सारा, और इतने ज़्यादा हो चुके हैं। इसको एक्चुअली में एक साल हो गया लगाए को। एक साल में आप देख सकते हैं कि ये देखिए किस तरह से जड़ बन गया है। ये छोटे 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 एक से दो, दो से तीन, तीन से चार पप्स इस तरह से निकलते जा रहे हैं और ये पौधा हमारा बढ़ता चला जा रहा है। तो इसमें से हम सैकड़ों पौधे तैयार कर सकते हैं। यही पौधा अगर आपने साल भर छोड़ दिया तो इसमें से एक जो निकल रहा है, एक पत्ता है, एक पत्ते में तीन से चार पाँच पौधे तक निकल सकते हैं। ये आप एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं। देखिए पूरा का पूरा ये कर चुका है। इसमें से ये निकला, अब ये भी निकल रहा है। इसके साथ ये देखिए पफ ये भी है। तो इस तरह से आप मल्टीप्लाई करके इस फ्री में ऑक्सीजन देने वाले पौधे को अपने घर में लगा करके स्वस्थ मस्त रह सकते हैं। किसी तरह की जानकारी के लिए हमारे दिए गए WhatsApp number triple nine six nine two eight five one seven पे आप व्हाट्सएप पे लिखिए, जो भी आपकी क्वेरी है आपको सॉल्यूशन मिलेगा। इस तरह का पौधा या मटेरियल चाहिए वो भी हमारे पास अवेलेबल होता है। फ्रूट प्लांट्स हैं, आप पीछे देख रहे हैं हरे भरे हमारे बागीचे को, इसमें हर तरह के फ्रूट प्लांट हम बाय कुरियर पूरे ऑल ओवर इंडिया सप्लाई देते हैं। आप व्हाट्सएप पे फ्रूट प्लांट्स लिखें, मेडिसिनल प्लांट लिखें, फ्लावर प्लांट लिखें, आपको पूरी क्वेरी मिल जाती है। धन्यवाद दोस्तों।